हेलो गाइस, मैंने यहाँ पर लिट्टी चोखा बनाने के लिए बैगन लिए हैं और बैगनों में मैंने ऑयल लगा लिया है चारों तरफ़ से और मैंने उसमें लहसुन रख दिए हैं। एक बैगन में मैंने चार से पाँच लहसुन छील के अंदर रखे हैं, छेद करके चाकू की मदद से। अब इनको हम भून लेंगे। मैंने यहाँ पे गैस पे अलट पलट के बैगन को अच्छे से भूना है। मेरे ताज़े बैगन थे, पाँच मिनट में भुन गए थे इस तरीके से और मैंने दोनों बैगन भून लिया। मैंने इनका धीरे धीरे से छिलका निकाला है और साथ ही मैंने इनको खोल के भी चेक किया है कि कहीं बाई चांस इनके अंदर कीड़ा तो नहीं। वैसे मेरे बैगन फ्रेश थे, ताज़े थे और साथ ही चार आलूओं को मैंने यहाँ पे उबाल लिया था, छील के रख लिया था और साथ ही चार टमाटर भी मैंने बैगन के साथ भून लिए थे। बहुत ईजी है इनको भूनना। और साथ ही यहाँ पे मैंने दो मीडियम साइज़ प्याज को बारीक काट लिया है, चार से छः हरी मिर्ची बारीक काट ली है। साथ ही मैंने जो बैगन के अंदर अदरक निकले, लहसुन निकले थे भुने हुए, उनको भी बारीक काट लिया है। और अब हम इसमें डालेंगे सामग्री। तो यहाँ सबसे पहले मैंने एक चम्मच हाँ धनिया पाउडर डाला है, रेड चिली पाउडर डाला है। आप तीखा खाते ज़्यादा डाल सकते हैं, मैंने यहाँ पे कम डाला है। और साथ ही हम इसमें सारे मसाले डालेंगे। इसमें गरम मसाला डालना बहुत ज़रूरी होता है क्योंकि इसी से इसका बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। लहसुन और गरम मसाला लिट्टी चोखा में सबसे ज़्यादा डाला जाता है दोस्तों। साथ ही मैं यहाँ पे एक नींबू डालूँगी और धनिया इसमें हमें भुना हुआ जीरा पाउडर भी डालना है। साथ ही एक पिंच हींग भी डालनी है। इस तरीके से हम इसको और स्वाद अनुसार नमक, मैंने यहाँ पे ये मैंने वो लहसुन डाला है बारीक चॉप करके। साथ ही अब हम इसमें गरम मसाला और भुना हुआ जीरा पाउडर भी डालेंगे। साथ ही स्वाद अनुसार नमक, मैं यहाँ पे सेंधा नमक ले रही हूँ। इसको हमें फ्राई करके नहीं बनाना होता है, इसको हमें सब साबुत खड़े मसालों से इसी तरीके से बनाना होता है, तभी इसमें एक अच्छा फ्लेवर आता है। ये मैंने जीना भुना हुआ जीरा पाउडर, साथ ही यहाँ पे गरम मसाला। अब इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप देख सकते हैं मेरा लिट्टी चोखा बिल्कुल तैयार है। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। और इसमें मैंने यहाँ पे कटा हुआ हरा धनिया और सरसों की कुछ बूंदें भी डाली हैं साथ ही। ये हमारी गर्मा गर्म लिट्टी चोखा बिल्कुल तैयार है। इस तरीके से सर्व करें। दोस्तों, मैंने यहाँ पे दाल भी बना रखी थी पहले से ही। दाल का वीडियो आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगा। पसंद आए वीडियो तो लाइक करें और गर्मा गर्म सर्व करें।